नमस्कार आप सभी को, Pragyan R S Academy में आप सबका स्वागत है। आज पूरे राजस्थान वासियों को गणी गणी खमा और बड़ी तीज की बहुत सारी शुभकामनाएं। तीज माता सब पर अपना आशीर्वाद बरकरार रखे, सबके घर में धन्य धान्य समृद्धि स्वास्थ्य और प्यारे प्यारे विद्यार्थियों को विद्या प्रदान करे। तो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि ये तीज माता बड़ी तीज जो मनाई जा रही है आज, वो बड़ी तीज क्यों मनाई जाती है, कहाँ की प्रसिद्ध है, फिर ये छोटी तीज क्या है, ये बड़ी तीज क्या है। हर तीज का कोई ना कोई नाम है। ये जो आपको इमेज में पीछे नीम दिखाई दे रहा है, तो नीम की पूजा इस अवसर पर विशेष महत्व रखती है। ये भी देखते हैं क्यों। ये तीज माता का देखो मिट्टी से बना हुआ चित्र है जो एक दिन पहले बनाया जाता है। तो अपन देखते हैं इसको, पहले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ लेते हैं। तीज कौन सी तीज है, तो ये तीज का नाम देखो अलग अलग कर देते हैं। तीज, बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, कजली तीज, सतुड़ी तीज और इसके नाम है nimdi teej. लो भाई, nimdi teej. अब ये कब मनाई जाती है, तो इसके मनाने का जो दिन है वो कब है, तो वो है भाद्र कृष्ण तृतीया। ये बड़ी तीज है, ठीक है। ये कहाँ की प्रसिद्ध है, तो ये बूंदी की प्रसिद्ध है, बूंदी की प्रसिद्ध है। अब इसी दिन क्या है, ये वैसे बड़ी बूढ़ी बहुओं का त्योहार है, बहुओं का त्योहार। देखिए छोटी तीज अभी गई है, जयपुर की प्रसिद्ध थी, अपनों ने सवारी भी देखी, घेवर के भी अपनों ने चारों तरफ घेवर की धूम मची हुई वो भी अपनों ने देखी। तो जो सावन का महीना है उसमें तीज कब आ रही है, तो ये पक्ष है अपने, ये सावन और शुक्ल पक्ष में कौन सी आई तीज, छोटी तीज। और फिर अपनों ने रक्षाबंधन का पर्व मनाया। वैसे ही जब भाद्र महीना लगता है तो भादवे महीने की इस वाले पक्ष में, यानी कि लगते ही इस कृष्ण पक्ष में आने वाली तृतीया क्या कहलाती है, बड़ी तीज कहलाती है, है ना। बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, कजली तीज, सातुड़ी तीज और nimdi teej, ये इसके नाम हैं। तो जयपुर में क्या है, धूमधाम से सवारी निकल रही है छोटी तीज की।
और गणगौर की जहाँ तक बात करें, क्योंकि तीज गणगौर ये पर्व है महिलाओं के अखंड सौभाग्य प्राप्ति के हैं, शिव पार्वती की आराधना की जाती है। हर महिला सोचती है कि उसको जो उसका पति मिला है उसका सौभाग्य हमेशा बना रहे, और जो कुंवारी लड़कियां हैं वो शिव जी के समान वर प्राप्ति की इच्छा से ये व्रत करती है, क्योंकि माँ गौरी ने भी बड़ी तपस्या से, कई जन्म जन्म की तपस्या से शिव जी को पाया था, है ना। तो छोटी जैसे यहाँ प्रसिद्ध है, तो गणगौर के लिए आपने एक कहावत सुनी होगी, हाड़ो ले डूबियो गणगौर, यानी कि गणगौर के अवसर पर आपको पता है राजा का भाई जब गणगौर की सवारी बोलावण करते हैं ना, तभी वो उस झील में ही डूब करके क्या हो गए थे, तालाब में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो जब कोई त्योहार के दिन अकाल मृत्यु हो जाती है तो राजस्थान में एक रिवाज है कि उस घर में वो त्योहार पीढ़ी दर पीढ़ी तब तक नहीं मनाया जाता जब तक कि उस घर में क्या नहीं हो जाए, सेम डे बच्चे का जन्म ना हो, वो भी लड़का ही पैदा होना चाहिए भाई, या फिर किसी गाय के बछड़ा ना हो जाए, तब तक उस घर में ओख रहती है। ये आप जरूर याद रखिए वर्ड। वैसे प्रचलित वर्ड तो ओख है, अन्यथा बहुत सारी जगह आठ भी बोलते हैं कि आठ है, लेकिन ओख पड़ी हुई है इसका मतलब ये पर्व नहीं मनाया जाएगा। तो बूंदी में कोई रंग नहीं है, फीका रंग है सब जगह। तो वहाँ एक छोटा सा ठिकाना है गोठड़ा, और गोठड़ा के ठाकुर हैं बलवंत सिंह। अब ये बलवंत सिंह क्या है, बहुत ही जाबाज सिपाही है और देश प्रेम भावना सब इनमें ओतप्रोत है। तो बलवंत सिंह को एक बार चलते हुए, जैसे जयपुर में आपने देखा कि छोटी तीज कब सावन में ही आ रही है, तो इस तीज माता की सवारी के चर्चे होते हैं। तो बात बात में बलवंत सिंह को किसी ने कह दिया कि तुम्हारी ये भुजाओं में जो बल है वो किस काम का है, बूंदी तो सुनी पड़ी है, हमारे यहाँ तो कोई त्योहार है ही नहीं, क्योंकि तीज माता को हम नहीं मना सकते, हमारे यहाँ गणगौर तीज की समझ लो ओख है, गणगौर की ओख पड़ी जब से ऐसा कोई सवारी वाला तो कोई त्योहार मनाया नहीं जाता है। तो थोड़ी सी टीस लग गई इस वीर पुरुष के, और इस वीर पुरुष ने सोच लिया कि हमें तो तीज को लूटना ही है जयपुर की और लाना है। तो ऐसी किंवदंती आती है कि वहाँ बलवंत सिंह ने इस तीज माता की सवारी निकलते हुए में ही इसको लूटा और लाकर के कहाँ, गोठड़ा में स्थापित किया और बड़े धूमधाम से ये सवारी निकाली। एक मतलब वो माहौल काफी नीरसता के बाद कैसा हो गया, खुशी भरा हो गया। गोठड़ा के सरदार बलवंत सिंह की मृत्यु के बाद, इस जागीरदार की मृत्यु के बाद बूंदी के शासक राम सिंह ने क्या किया कि इस राम सिंह द्वारा तीज माता की सवारी बड़े धूमधाम से शाही लवाजमे के साथ निकाले जाने लगी राजशाही परिवार में। वो कि वही जैसे छोटी तीज निकलती है वैसे ही। नवल सागर झील आपने सुना है नाम, नवल सागर झील के तट पर ऐसे कहते हैं इक्कीस तोपों की सलामी भी होती है। और यहाँ से होती हुई फिर आप रानी जी की बावड़ी तक बावड़ी तक ये सवारी निकलती है और फिर वापस राजमहल में लौटती है। तो ये बूंदी में भी क्या हो गया, बड़ी तीज का मनाने का ये सिलसिला शुरू हो गया। किसकी बदौलत, किसकी बदौलत? बलवंत सिंह की बदौलत। तो एक तो ये किंवदंतियां है ही है जो हम जान रहे हैं, बाकी आप देखो तो इसको ढंग से समझो कि इसके नाम जो अपन देख रहे हैं तीज के, ये छोटी इसलिए है कि एक तो पहले है, ये ऐसे नहीं कि बड़ी होनी चाहिए पहले महीने में आई है सावन में तो बड़ी, ये छोटा पक्ष है, ये उतरता हुआ है, ये चढ़ता हुआ पक्ष है। तो तीन तीन को कह दिया कि छोटी है और ये बड़ी है। बड़ी ब से बड़ी है, ब से बूंदी है, ब से फिर बूढ़ी भी है, कजली, सतूड़ी, सबके अलग अलग ऐसे नाम हैं कि कजरी करके एक मध्य एशिया में जंगल था, वहाँ राजा की बेटी अपने पति के साथ में जब सती होती है तो उसकी स्मृति में वहाँ एक राग चला, कजरी राग, और वहाँ से ये चलता चलता एक सत वाला, सती की देवी वाला बन गया कहाँ पे, कजली। लेकिन उड़ती उड़ती बातें हैं। इस अवसर पर सत्तू बनाया जाता है। जैसे छोटी तीज पर घेवर होता है, वैसे ही सत्तू किस किस का बनता है, तो गेहूं गेहूं, चना, चावल, इन सब का मिश्रण होता है। गेहूं, चना, चावल और जौ, इसमें घी भी डालते हैं, मेवा भी डालते हैं। इस मिश्रण से क्या तैयार किया जाता है, सत्तू। सत्तू स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभप्रद है, तो सत्तू बनाकर खाया जाता है। बड़ी तीज का मुख्य जो मिठाई होगी ना वो सत्तू है। वैसे ही छोटी तीज में मुख्य मिठाई क्या है, घेवर है। तो बड़ी तीज बूंदी में प्रसिद्ध है, जिसे कजली और सतूड़ी भी कहते हैं। इस अवसर पर नीम के वृक्ष की पूजन की जाती है, क्योंकि ये समय ही ऐसा है, इन्फेक्शन वाला है, जिसमें सबसे कारगर वृक्ष यदि कोई है तो वो नीम है। चाहे आप कपड़ों में नीम की पत्तियां रखिए, चाहे नीम के घोल का आप कहीं छिड़काव कीजिए, नीम की गोलियों का इस्तेमाल कीजिए, नीम का इस्तेमाल कीजिए, तो ये नीम के पेड़ की पूजा भी विशेष महत्व रखती है। उसको अपन क्या कहते हैं, नीमड़ी तीज। लेकिन बड़ी बूढ़ी बहुओं से संबंधित है, ये एक आस्था का प्रतीक है। बहुएं क्या भाई, एक घर में एक सेठ जी के साथ बहुएं थी, छह बहुओं के पियर से तो इस ये सारी मिठाइयाँ और ये जो आते हैं ना अपने सिंझारा, वो सिंझारा आया एक दिन पूर्व आता है जो। लेकिन सातवीं बहू के क्या था, पियर नहीं था, माँ बाप खत्म, भाई थे नहीं, अब कौन लेके आवे। तो उसने अपने पति से कहा कि आप ही करना एक काम कि सत्तू ले आना, ये पिंड ले आना, मेरा तो कोई पियर है नहीं। सातवां बेटा गरीब, वो कहाँ से लेके आवे। तो उसने चोरी करी एक सेठ के यहाँ से, जो सेठ ने उसको चोरी करते हुए पकड़ लिया और पूरा जब बात को या मर्म को समझा कि ऐसी चोरी क्यों की, तो उसने कहा कि चोरी करने की आवश्यकता नहीं है, उसका पियर है, मैं स्वयं लेकर के आऊँगा। तो वो सातवीं बहू के लिए ये सब सत्तू, पिंड और सिंझारे का सामान लेके सेठ जी पहुंचे तब से कहते हैं कि इस माता जी के व्रत को रखने से जितनी शिद्दत से आप रखोगे तो किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी। देखो पियर नहीं था, जिस तरह सातवीं बहू को पियर मिला उस तरह सबके पियर में भी धन धान्य भरा रहे और उस बहू को भी कभी ऐसी किसी चीज़ की कमी महसूस ना हो। ये है आस्था का त्योहार। कौन सा? कजली तीज, बड़ी तीज और बूढ़ी तीज। ये बहुओं का त्योहार है जिसमें ऐसे आटे की सात लोइयां बना के गाय को खिलाई जाती है। उसके पीछे भी यही कहानी मानी जाती है। बाकी कजली तीज, सतुड़ी तीज और नीमड़ी तीज ये परीक्षा के हिसाब से है। हमेशा भाद्र कृष्ण तृतीया कृष्ण पक्ष में मनाई जाती है, बूंदी की प्रसिद्ध है और इस अवसर पर सत्तू खाया जाता है। नवल सागर झील से ये कहाँ निकल रही है? रानी जी की बावड़ी तक सवारी खूब निकाली जाती है। तो इस बड़े सुहाने पर्व पर यही छोटे ऐसे छोटी तीज जैसे मनाई जाती है ना जयपुर में, वैसे ही मेला भरेगा, ऐसी सवारी निकलेगी, ऐसी धूमधाम से मनाई जाएगी। और इस पर भी कुंवारी कन्याएं व्रत रखेगी, सुहागने व्रत रखेगी, वही मेहंदी बनेगी, वही लहरिया पहना जाएगा वहाँ पे भी खुशी से। और क्या होगा, मिठाइयाँ चारों तरफ है, सब खुशी का माहौल है, लेकिन मिठाई में घेवर के स्थान पर क्या आ गए? सत्तू आ गए। तो ये बड़ी तीज परीक्षा के हिसाब से भी बहुत महत्वपूर्ण है और राजस्थान के बूंदी क्षेत्र के अलावा सभी जगह पर आस्था का एक प्रतीक है। इसकी जो महत्व है वो महिलाएं समझती है कि हमारा कितना भी कर लो, घर में कैसी भी लड़ाई झगड़े हो, लेकिन अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए ये कठिन व्रत करती है, जिसमें चंद्रमा के दर्शन के बाद ही भोजन करा जाता है। चंद्रमा और उसकी पत्नी रोहिणी की भी पूजा की जाती है। बहुत सारे लोग निर्जला व्रत रहते हैं और निर्जला ही रखा जाता है ये व्रत। और जो गर्भवती स्त्रियां हैं वो केवल अपने कोई फल ले सकती है, फलाहार के माध्यम से भी, लेकिन रखती सभी है। राजस्थान के कण कण में जहाँ जहाँ ये राजस्थान का कोना है, इतना आस्था से भरा हुआ है कि हर महिला इस व्रत के महत्व को समझती हैं और अपने घर में सुख समृद्धि के लिए व्रत करती हैं। तो दोबारा आप सबको बहुत बहुत खमागणी और बधाइयाँ। किसकी? इस बड़ी तीज की। बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, कजली तीज, सतुड़ी तीज और नीमड़ी तीज मनाइए, स्वस्थ रहें, खुश रहें और इसी तरीके से हम हमें ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद देते रहें। Okay, wish you all the best. जय हिंद।